वैष्णवी हेल्दी फ़ूड में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बहुत ही हेल्दी रोटी बनाऊंगी। अगर रोज़ ऐसी रोटी आप बना के खाएंगे तो बहुत ही हेल्दी रहेंगे। शरीर में खून की कमी और कमजोरी दूर होगी, हड्डियां मजबूत होगी। बहुत सारे पोस्टिक tatv से भरी रोटी बनाऊंगी। इसमें घी तेल कम से कम इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा हेल्दी होगी और बनाना बिल्कुल आसान है। आपके शरीर में यदि खून की कमी होगी तो खून की कमी दूर होगी, हड्डियां मजबूत होगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे अपील करना चाह रही हूँ, प्लीज़ यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मैं ले ली हूँ चौलाई। पहले अच्छे तरीके से इसे मैं धो ली, उसके बाद बारीक बारीक काट ली हूँ। चौलाई बहुत ही हेल्दी होती है। इसको मैं इस तरह से तोड़ ली हूँ पत्ते को। धो लें पहले तीन चार बार पानी से धोकर तब इस्तेमाल करें। चौलाई में बहुत सारे पोस्टिक tatv पाए जाते हैं, protein, fibre, vitamin A, C और मिनरल्स भी पाया जाता है। इसमें आयरन, कैल्शियम बहुत सारे पोस्टिक tatv पाए जाते हैं, पोटेशियम। और पत्ते निकाल कर मैं बारीक बारीक काट ली हूँ। बारीक काटेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें अपनी मनपसंद और सब्जियां डाल सकते हैं जो आपको अच्छी लगती हो। इसमें अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है तो शरीर में खून की कमी दूर होती है। जिनको एनीमिया की प्रॉब्लम होती है ये सब परेशानियां दूर होती है। मैं दो कटोरी गेहूं का आटा ले ली हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ा बेसन भी डाल सकते हैं। और इसमें मैं बारीक कटी हुई चौलाई डाल दी और एक बारीक काट कर टमाटर डाली हूँ। ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है जो मैं दरदरा कूट ली हूँ, इसे ज़्यादा बारीक नहीं करी हूँ। दो चम्मच डाल रही हूँ भर भर के। और स्वाद अनुसार आप नमक डाल लें। मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ और एक छोटा चम्मच अजवाइन थोड़ा सा हाथ से क्रश करके डालेंगे। अजवाइन हमारे डाइजेशन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। और ये उबली हुई आलू है, दो मीडियम साइज़ के आलू हम धोकर उबाल लिए थे, बिल्कुल ठंडा कर लें। आलू को एक दो घंटे पहले उबाल कर मसल कर रख लें। और सारा ये मसाला वगैरह हम इसमें मिक्स करेंगे, अभी पानी नहीं इस्तेमाल करेंगे। थोड़ी देर के बाद हम इसमें पकी हुई दाल डालेंगे, उबली हुई दाल। और हेल्दी बनाना हो तो, नहीं तो आपका आटा अगर सूखा रह जाए तो पानी डाल लें। मैं दाल डाल ले रही हूँ, पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लास्ट में देखूँगी अगर पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो एक दो चम्मच में पानी डाल लूँगी। ज़्यादा हेल्दी रोटी बनानी हो तो आप इसमें दाल ज़रूर डालें, अपनी मनपसंद और सब्जियां डाल सकते हैं। हरे पत्ते वाली सब्जी बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी तो होती ही है।
चौलाई में अधिक मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। कैल्शियम हमारे हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ज़रूरी होता है। आटा मैं लगा ली हूँ, इसे 20 मिनट के लिए रख देंगे ढक के, ये सेट होकर तैयार हो जाएगा। आटा में मैं पानी बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करी हूँ। दाल और जो आलू, चौलाई, टमाटर डाली हूँ, उसी से आटा लग चुका है। 20 मिनट के बाद हम रोटी बेलेंगे। यदि आपका आटा गीला हो जाए तो सूखा आटा डाल लें, सूखा हो जाए थोड़ा पानी डाल लें, अपने हिसाब से सेट कर लें आटा को। मुझे पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ध्यान दें पहले पानी ना डालें, पहले अच्छे तरीके से सारा सामान मिला लें, उसके बाद आप ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें। रोटी थोड़ा सा मोटी या पतली आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। सूखा आटा लगाकर झाड़ देंगे और थोड़ा सा हाथ से ऐसे बढ़ा लेंगे, उसके बाद बेल लेंगे। अगर रोटी बिल्कुल गोल ना बने तो कोई टिफ़िन के ढक्कन वगैरह लेकर उसी से काट लें, और नहीं काटेंगे तब भी चलेगा, खाने में कोई अंतर नहीं पड़ता है कि टेस्ट बदल जाएगा, बिल्कुल गोल रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। इसको हम बेल लिए। इस तरीके से आप कोई भी टिफ़िन वगैरह ले लें, कैसे भी ढक्कन छोटा बड़ा लेकर, अगर बिल्कुल गोल चाहते हो तो इस तरीके से काट लें। अब इस रोटी को हम सेक लेंगे। काटने के बाद जो एक्स्ट्रा आटा है उसे निकाल देंगे। चौलाई में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन, फाइबर और विटामिन, मिनरल्स जैसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर को निरोग और मजबूत बनाती है ये चौलाई, और संक्रमण रोगों से भी बचाती है। कब्ज, एसिडिटी, गैस की प्रॉब्लम दूर होती है। अब हम इसे सेक लेंगे। तवा मीडियम गर्म होना चाहिए और रोटी को डाल देंगे। हाई फ्लेम करेंगे तो रोटी जल्दी से जल जाएगी, अंदर तक पकेगी नहीं। और इसे हम पलट लेंगे। अगर आपको तेल और घी से परहेज ना हो तो थोड़ा सा घी लगा सकते हैं। अगर आप घी नहीं खाना चाहते हो तो ऐसे ही रोटी को सेक लें। अभी मैं आपको रोटी भी सेक कर दिखा दूँगी। पहले एक दो मैं बना ले रही हूँ घी लगाकर। थोड़ा थोड़ा ही घी लगाएंगे तब भी चलेगा। कोई भी हरे पत्ते वाली सब्जियां होती हैं हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं। अगर शरीर में खून की कमी होती है तो चौलाई से दूर होती है। इसमें अधिक मात्रा में आयरन पाया जाता है, एनीमिया की प्रॉब्लम दूर होती है चौलाई खाने से। इसी तरीके से हम और रोटी बना लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे तो रोटी बहुत बढ़िया बनेगी। इसको भी हम सेम तरीके से सेक लेंगे। हरे पत्ते वाली सब्जियां कोई भी खाएंगे तो कब्ज दूर होता है, हाई बीपी और डायबिटीज़ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। हरे पत्ते वाली सब्ज़ी आपके हार्ट के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और हड्डियाँ मजबूत होती हैं, खून की कमी दूर होती है। अब हम आपको रोटी भी सेक कर दिखा देंगे। जितना आपको घी से बनाना हो तो उतना घी से बना लें, बाकी आप रोटी बना लें। इसे हम पलट देंगे और बिल्कुल गैस कम करके सेक लेंगे। दोनों तरफ ब्राउन चित्ती पड़ जाए इस तरीके से, तो हम इधर भी पलट कर सेक लेंगे। थोड़ा सा हम प्रेशर देंगे, ऐसे दबाएंगे किसी कपड़े से, ऐसे हल्का हल्का दबा देंगे तो कच्ची नहीं रहेगी रोटी, बिल्कुल आराम से सिक जाती है। अगर आप घी ना खाना चाहते हो तो इस तरीके से रोटी बनाएं। बहुत ही हेल्दी रोटी है, बहुत टेस्टी है। और आपका बाल झड़ रहा होगा तो आपके बाल का झड़ना रुक जाएगा। चौलाई खाएंगे या cholai ke sag बनाएं या रोटी बनाएं, दोनों फ़ायदा करता है। आपकी स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। कितनी बढ़िया रोटी है, आप देख पा रहे होंगे। और बिल्कुल सॉफ्ट है, इसमें मैं आलू डाल दी हूँ इसलिए ज़्यादा सॉफ्ट है। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। कब्ज के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है चौलाई। कोई भी हरे पत्ते वाली सब्ज़ी आप खाएंगे तो बहुत सारी बीमारी से बचे रहेंगे। मैं इसमें रोटी और पराठा दोनों बनाई हूँ। कब्ज, एसिडिटी, गैस की प्रॉब्लम दूर होती है। आपके हार्ट के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है चौलाई या पत्ते वाली सब्जियाँ जो हरे पत्ते वाली होती हैं। जो मैं रोटी बनाई हूँ उसमें मैं घी लगा ली हूँ। हाई बीपी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है, हड्डियाँ मजबूत होती हैं, एनीमिया की प्रॉब्लम दूर होती है, बालों को झड़ना रुक जाता है। अगर आप अपने स्किन पर अपने बालों में कुछ लगा रहे हो तो उतना फ़ायदा नहीं करता है जितना आप कुछ खाएंगे हेल्दी चीज़, उससे हेल्दी रहेंगे। आपके बाल, आपकी स्किन, आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, आपका चेहरा अच्छा दिखेगा, चेहरे पर ग्लो आएगा। बहुत ही हेल्दी रोटी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। एक बार आप बनाकर खाएंगे तो बार-बार ऐसे ही बनाने की कोशिश करेंगे। आप दही से या अपनी मनपसंद चटनी लेकर खा सकते हैं। बिल्कुल सॉफ्ट है, ये देखें मैं हाथ से मोड़ रही हूँ, कितना नरम रोटी बनी हुई है। इसे आप कई घंटे के बाद खाएंगे तब भी ऐसे नरम बनी रहेगी। यदि हमारे चैनल पर पहली बार आए हों तो हमें सपोर्ट करना ना भूलें। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़।